एकदम अलग तरीके से और नए स्वाद के साथ आज हम यहाँ पर भरवा टमाटर को बनाएँगे दोस्तों। तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से मेरी रेसिपी में। तो आज हम यहाँ पर भरवा टमाटर, ये ग्रेवी वाले नहीं बनाए हैं हमने, सूखे वाले बनाए हैं तो इनको बड़े ही आसान तरीके के साथ बनाने वाले हैं। चलिएगा तो यहाँ पर हम लेंगे टमाटर। आप टमाटर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसके ऊपर का हिस्सा अलग कर देना है। तो टमाटर आप थोड़े से बड़े ही लीजिएगा। इसको सावधानी से अलग करिएगा और उसके बाद देखिएगा इसके बीच का हिस्सा जो होता है, इसकी जो पील होती है उसको हम निकाल देंगे इसमें से। तो बड़ी सावधानी के साथ निकालिएगा, बहुत आराम से निकल जाती हैं ये। तो बस इसी तरीके से सारे टमाटर को हमें यहाँ पे तैयार करना है, क्योंकि हम भरवा टमाटर बना रहे हैं ना तो इसीलिए इनको हमें खाली करना ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिएगा टमाटर सारे खाली हो चुके हैं और इनकी जो यह पील थी यहाँ पर बची हुई, इसको देखिएगा आप दूसरी सब्ज़ी में ग्रेवी के रूप में इस्तेमाल करिएगा, इसको फेंकिएगा नहीं। तो यहाँ पे देखिएगा स्टफिंग के लिए हमने लिए हैं उबले हुए आलू, ये छः से सात मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, बारीक कट किया हुआ प्याज और ये है हरी मिर्च। चार ली हैं, अगर आप तीखी हरी मिर्च ले रहे हैं तो दो ही लीजिएगा, यह तीखी वाली नहीं है। तो चलिएगा बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच ऑयल लिया है और उसमें हम डाल देंगे यहाँ पे आधा चम्मच जीरा। जब जीरा चटक जाएगा तो उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे यहाँ पे बारीक कट किया हुआ प्याज और हरा मिर्च। दोनों को साथ ही ऐड कर दीजिएगा और गैस को रखेंगे हम यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर। थोड़ी सी चुटकी भर हींग, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। तो चलिएगा दोस्तों, मसालों को ऐड करते हैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक, धनिया पाउडर आधा चम्मच और हल्दी पाउडर आधा चम्मच और यहाँ पे लाल मिर्च, इनको भी हमने आधा चम्मच ही लिया है। और ये लिया है गरम मसाला, ये आधा चम्मच से कम लिया है हमने। और ये भुना हुआ जीरा एक चम्मच, और इसके बाद इनको चला दीजिएगा। देखिएगा, जीरे को आप तवे पर भून करके तैयार कीजिएगा और उसका पाउडर बना लीजिएगा। बहुत आसानी के साथ तैयार हो जाता है और इसको डालने पर इसका टेस्ट भी अलग ही आता है। तो जब यह तेल छोड़ जाए मसाला और ये अलग भुने हुए दिखाई देने लगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे यहाँ पे आलूओं को, जो हमने यहाँ पे फोड़ के रखे हुए थे। देखिएगा, मैश मत कीजिएगा आलू को, फोड़ कर ही डालिएगा इसमें। तो बस अब इसको मीडियम फ्लेम पर ही आप दो से तीन मिनट तक चलाते हुए मिक्स करिएगा। इतने टाइम में यह जो हमने हमारी स्टफिंग है अच्छे से पक भी जाएगी और तैयार भी हो जाएगी, मसाले भी मिक्स हो जाएँगे। तो चलिएगा, देखिएगा अब मैंने गैस से इसको उतार लिया है, हल्की ठंडी कर ली है और इसके बाद हम इसे टमाटरों में भरेंगे। इस तरीके से अच्छे से सारे टमाटरों में भर लीजिएगा।
तो टमाटरों को भरने के बाद हम इन टमाटरों को दोबारा से पकाने वाले हैं, क्योंकि टमाटर कच्चे थे ना इसीलिए। तो देखिएगा, मैंने सारे टमाटर को यहाँ पे भर करके तैयार कर लिया है और अब हम इनको बनाने वाले हैं। जो बची हुई स्टफिंग है, आप उसको सैंडविच में या सब्ज़ी के रूप में कैसे भी खाइएगा, बहुत टेस्टी लगने वाली है। तो देखिएगा, ये मैंने ऑयल लिया यहाँ पे तीन चम्मच और इसमें हम डाल देंगे टमाटर को। देखिए, जब हम इसमें टमाटर को फ्राई करेंगे तो ये ऑयल जो है ना, ये हमारा कम नहीं होने वाला है, उतना ही रहेगा और टमाटर भी अच्छे से यहाँ पे फ्राई हो जाएँगे। जो टमाटर होते हैं बहुत जल्दी गल जाते हैं, इसीलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम टमाटरों को इसमें डाल दें तो उनको आप चलाते रहिएगा और देखिएगा थोड़ी सी दूरी बनाकर चलाइएगा, क्योंकि इसमें जो हमने आलू और ये टमाटर दोनों चीज़ें डाली थी, हो सकता है ये हल्की चटकने लगे। तो बस आपको इन्हें पलटते रहना है। देखिएगा टमाटर बहुत जल्दी गल जाता है और यहाँ पे ये तैयार हो भी गए हैं, गल भी गए हैं, बहुत अच्छे से फ्राई हो भी गए हैं। तो चलिएगा इनको सर्व कर लेते हैं यहाँ पे। तो ये लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर भरवा टमाटर बन करके तैयार हो गए हैं। कितने टेस्टी यमी लग रहे हैं, लेकिन हम इनको थोड़ा सा यहाँ पे गार्निश कर लेते हैं। देखिएगा मैंने यहाँ पे इनको पनीर से गार्निश किया है। अगर आप चाहें तो हरा धनिया से भी इनको गार्निश कर सकते हैं या आप इनको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। तो ये लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे भरवा टमाटर बन करके बिल्कुल तैयार हो गए हैं। आप यह इजी रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहले आप तक पहुँच सके। तो यमी रेसिपी दोस्तों आप ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिएगा, अब हम यहाँ पे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। और देखिएगा मैंने यहाँ पे कट करके भी दिखाया कितने अच्छे से यहाँ पे बन करके तैयार हुआ है। तो आप भी इसको जल्दी से ऐसा ही बना लीजिएगा।